हेलो फ्रेंद्स मेरे पीछले वीडियो में बहुत सारे लोगों ने क्वेस्टन किया है कि Amazon Customer Care पर कैसे बात करते हैं तो दोस्तों आये देखता है तो यहां पर मैंने ओपन कर लिए Amazon की स्क्रिन यहां पर दोस्तों राइट हैं साइट पर आपको तीन लाइन दिख रहे हैं वह क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रोल करना है और आपको यहां पर दो चीज़े दिखेंगी विच इस चैट विट अस और टॉक्त तो आप चैट भी कर सकते हैं बात भी करना चाहते तो कर सकते हैं तो टॉक्त तो यहां पर मैंने क्लिक कर लिया एक्जाम्पल के लिए तो दोस्तो जैसे ही आप talk to us पे करते हैं तो आपको कोई भी एक order दिखाया देता है जिस order के related आपको query है वो order के against में आपको select करना है तो दोस्तो यहाँ पे फिलाल कोई query नहीं है मेरी बट मैं example के लिए एक product select कर रही हूँ यहाँ पे तो दोस्तो आप अपने जो भी query है उसके according आप product select कर सकते हैं और उसके बाद आप customer care से बात कर सकते हैं तो यहाँ पे मैंने एक example के लिए यह product ले लिया उसके बाद आपको इस सरे से screen देखेगी दोस्तो आपको क्या query है उसके according आप वो option select कर सकते हो और वो option select करने के बाद आपको एक और screen मिलती है उस पे भी बहुत सारे option है वो option में से भी जो आपका correct option है वो select कर सकते हो यहाँ पे इसके बाद continue to customer service यहाँ पे आपको click करना है दोस्तो customer care से बात करने के लिए तो continue to customer care service के बाद आपको यहाँ पर language दिखाए देती है दोस्तो language आपको कौनसी सेलेक्ट करने हो accordingly आपके नीचे हाँ पे we will call you on this number पे number शो होता है जैसे भी जैसी आपको करते हो click उसके बाद आपको call आ जाता है customer service से तो देखिए आपने within a second call आ गया है दोस्तो और अब आप यह call receive करके customer care से बात कर सकते है I hope दोस्तो कि आपको यह video useful रहा हो इस video के related कोई भी question ने है आप मुझे comment में कर सकते है दोस्तो thank you so much for watching